नमस्कार, मैं हूं अमित पालित। 18 जून को दिल्ली के burger king outlet में शूटआउट को लेकर दिल्ली पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। दिल्ली में दहशत का जवाब सोनीपत में दिया गया। murder केस में 3 मोस्ट वांटेड को एनकाउंटर में ढेर कर दिया गया। Delhi police crime branch Haryana STF के ज्वाइंट ऑपरेशन में भाऊ गैंग के 3 शूटर ढेर हो गए। तीनों बदमाशों के नाम आशीष लालू, विक्की और सनी है, जो फिरौती के कई मामलों में वांछित थे और उनके दहशत से पूरे हरियाणा और दिल्ली एनसीआर में खौफ था। 18 जून को burger king outlet में घुसकर murder की वारदात को इन तीनों ने अंजाम दिया था। दिल्ली पुलिस की टीम और हरियाणा पुलिस ने मिलकर ज्वाइंट ऑपरेशन को अंजाम दिया। तीनों के पास से 5 आधुनिक पिस्टल और कई जिंदा कारतूस मिले हैं। ये तीनों कुख्यात अपराधी के तौर पर हिट लिस्ट में थे। भाऊ गैंग के लिए फिरौती, रंगदारी और murder की वारदातों को करते थे। हरियाणा पुलिस ने तीनों बदमाशों पर 1 लाख से ज्यादा का इनाम घोषित किया था और दिल्ली पुलिस के डीसीपी अमित गोयल की टीम ने सोनीपत में इन बदमाशों को घेरा और तीनों ने फायर झोंक दिया। जवाबी कार्रवाई में तीनों ढेर हो गए। अब दिल्ली के फूड और आउटलेट में सरेआम murder को अंजाम देकर तीनों बदमाशों ने दहशत फैलाने की कोशिश की। हरियाणा के अलावा दिल्ली एनसीआर में अपनी धाक जमाने के लिए murder की वारदात को अंजाम दिया। अब आशीष लालू, विक्की छोटा और सनी गुज्जर पर हरियाणा पुलिस ने पहले लाखों का इनाम घोषित रखा था। बदमाशों ने बिना नंबर प्लेट की गाड़ी से बड़े वारदात को अंजाम देने के लिए निकले थे, तभी दिल्ली पुलिस और हरियाणा एसटीएफ ने इन्हें घेर लिया। सोनीपत से अतुल भाटिया की यह ग्राउंड रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच और सोनीपत एसटीएफ ने जॉइंट ऑपरेशन में हिमांशु भाऊ गैंग के 3 शार्प शूटर्स को मार गिराया है। हम इस समय सोनीपत के खरखोदा थाने में मौजूद हैं। ये गाड़ी आप देख सकते हैं, ये किया सेल्टोस गाड़ी है जिसके अंदर ये तीनों बदमाश सवार थे। शुक्रवार देर शाम को दिल्ली पुलिस को क्राइम ब्रांच को ये जानकारी मिली थी कि आशीष लालू, इसके अलावा विक्की छोटा और सनी गुजर, ये तीनों जो है वो हिमांशु भाऊ गैंग के शार्प शूटर हैं। ये तीनों बदमाश जो है वो सोनीपत इलाके में पहुंचे हुए हैं, किसी बड़ी वारदात को अंजाम दे सकते हैं। इसके बाद जो दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच है वो सोनीपत एसटीएफ को पूरी इंफॉर्मेशन देती है। उसके बाद पीछे इस गाड़ी का किया जाता है। देख सकते हैं इस गाड़ी की जो है वो नंबर प्लेट नहीं है। बाकायदा इस गाड़ी को रोकने की कोशिश की जाती है, ये गाड़ी नहीं रुकती। इसके बाद जो गाड़ी के अंदर तीनों बैठे बदमाश थे वो दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच के ऊपर फायर करते हैं और लगभग 28 राउंड फायरिंग जो है वो बदमाशों की तरफ से की जाती है। जिसके बाद क्राइम ब्रांच और इसके अलावा जो सोनीपत एसटीएफ है वो इन बदमाशों के ऊपर फायरिंग करती है, इस गाड़ी के ऊपर फायरिंग करती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप गोलियों के निशान इस गाड़ी के अंदर देख सकते हैं। इसी गाड़ी के अंदर तीनों बदमाश सवार थे। जवाबी फायरिंग जो है वो क्राइम ब्रांच की तरफ से की जाती है। शीशा पूरा जो है वो आप देख सकते हैं पूरी तरीके से टूट चुका है क्योंकि फायरिंग इस गाड़ी के ऊपर क्राइम ब्रांच और जो सोनीपत एसटीएफ है वो करती है, जिसमें तीनों बदमाश ढेर हो जाते हैं। बदमाशों के जो शव हैं वो अभी सोनीपत के सिविल अस्पताल में रखे हुए हैं। लेकिन जिस तरीके से दिल्ली में 18 जून को जो burger king outlet है रजौरी गार्डन में, वहां पर अमन जून की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। 38 राउंड फायरिंग जो है वो अमन जून के ऊपर किए गए थे, 38 गोलियां मारी गई थी, मौके पर ही उसकी मौत हो गई थी। और इस घटना के बाद से ही, क्योंकि बताया जा रहा था कि ये जो पूरी घटना हुई है वो गैंगवॉर का नतीजा है, जिसके बाद दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल और क्राइम ब्रांच जो है वो पूरे तरीके से अलर्ट पर थी। कई सीसीटीवी फुटेज वहां के खंगाले गए, जिसमें अनु धनखड़ नाम की एक लड़की को उसके अंदर देखा गया, जो कि अनूप जून के साथ burger king के अंदर बैठी हुई थी। बाद में कई सीसीटीवी फुटेज के अंदर भी अनु धनखड़ को देखा जाता है। और जो अनु धनखड़ है वो हिमांशु भाऊ गैंग की जो है वो काफी करीबी मानी जाती है, हिमांशु भाऊ के काफी करीबी मानी जाती है। जिसके बाद से लगातार पुलिस को इस बात का शक था कि जो अमन जून की हत्या हुई है उसमें हिमांशु भाऊ गैंग की पूरे तरीके से इन्वॉल्वमेंट है। लास्ट जो लोकेशन है अनु धनखड़ की वो कटरा रेलवे स्टेशन की देखी गई थी, उसकी तलाश लगातार पुलिस कर रही है। लेकिन अमन जून की हत्या की लगातार पुलिस जो है वो तलाश कर रही थी। जब पुलिस को इस बात की इंफॉर्मेशन मिलती है, दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच को इस बात की इंफॉर्मेशन मिलती है कि तीनों सोनीपत इलाके में पहुंचे हुए हैं और किसी बड़ी वारदात को अंजाम दे सकते हैं, उसके बाद जो सोनीपत एसटीएफ है उससे पूरी डिटेल शेयर की जाती है और शुक्रवार देर शाम को तीनों जो बदमाश हैं उनको पुलिस क्राइम ब्रांच की टीम और जो सोनीपत एसटीएफ है वो एनकाउंटर में मार गिराती है। फिलहाल कई मुकदमे जो है वो इन तीनों बदमाशों के खिलाफ दर्ज थे। रंगदारी के कई मामले हैं, कई हत्याओं के मामले इन तीनों के खिलाफ थे और हिमांशु भाऊ के लिए ये पूरे जो तीनों शार्प शूटर हैं वो काम कर रहे थे। तो फिलहाल जिस तरीके से 18 जून को अमन जून नाम के शख्स की हत्या दिल्ली के burger king में हुई थी, जो कि रजौरी गार्डन के आउटलेट है, फिलहाल उसके जो आरोपी है उनको पुलिस ने मुठभेड़ में मार गिराया है।
और भाऊ गैंग के इन शूटर्स ने दिल्ली में 18 जून को बड़ी वारदात को अंजाम दिया था। दिल्ली के राजौरी गार्डन इलाके में burger king outlet में 40 से ज्यादा उन्होंने गोलियां चलाई थी, यानी फायरिंग की थी। अब 18 जून को यह हुआ था, अमन जून का murder किया गया था। सोनीपत में मुठभेड़ में भाऊ गैंग के तीनों शार्प शूटर को 12 जुलाई को ढेर कर दिया गया। और यह सबसे बड़ी बात यह है कि पुलिस लगातार इनके पीछे थी, सर्विलेंस पर रखा हुआ था और आखिरकार पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली। और इस पूरे मामले पर पुलिस ने अमन जून के जो कातिल थे उनको मार गिराया सोनीपत में। अब सोनीपत एनकाउंटर में ढेर तीनों बदमाश हिमांशु भाऊ गैंग के लिए एक्टिव थे और तीनों गैंग के शार्प शूटर थे, हिटलिस्ट पे टॉप पर थे। एनकाउंटर में 3 शार्प शूटर ढेर हुए हैं। इनके पास से क्या मिले हैं? 5 अत्याधुनिक पिस्टल बरामद हुए हैं और साथ ही रंगदारी के कई केस इनके ऊपर वांटेड थे, लगे हुए थे। हिसार में शोरूम पर ताबड़तोड़ फायरिंग करने का भी इन पर आरोप था और तीनों वांटेड और हिटलिस्ट में शामिल थे। एसटीएफ ने इनका एनकाउंटर किया है, यानी 18 जून को यह murder हुआ, 12 जुलाई को एनकाउंटर हो गया।
मुरथल हत्याकांड में तीनों का नाम भी सामने आया था और 5 करोड़ की फिरौती की पर्ची फेंककर ये भागे थे मुरथल से। हमारे साथ अतुल भाटिया भी जुड़ गए हैं। अतुल से हम जानेंगे कि आखिरकार किस तरह से पुलिस ने इस पूरे मामले पर कार्रवाई करते हुए इन्हें धर दबोचा। अतुल, आखिरकार किस तरह से पुलिस ने जाल बिछाया और ये तीनों शातिर अपराधी पुलिस के शिकंजे में आए?
अमित देखिए, ठीक मैं उसी जगह पर मौजूद हूं जहां पर कल देर शाम इस एनकाउंटर को अंजाम दिया गया। यह सोनीपत का खरखौदा इलाका है। इसी सड़क पर ये तीनों बदमाश जो है वो अपनी किया गाड़ी के अंदर मौजूद थे। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच को इस बात का इनपुट था, जिस तरीके से 18 जून को अमन जून की हत्या हुई थी, पुलिस को यह पता था कि गैंगवॉर का नतीजा है। 26 साल का था अमन जून जिसकी हत्या की गई थी, 40 राउंड फायरिंग किए गए थे और 38 गोलियां जो है वो अमन जून के लगी थी। वहां पर एक अनु नाम की महिला जो है वो सीसीटीवी फुटेज में अमन जून के साथ देखी जाती है। जो ये अनु धनखड़ है ये हिमांशु भाऊ गैंग के काफी करीबी है, हिमांशु भाऊ के काफी करीबी है। और बताया ये गया कि जो ये अनु है इसी ने फोन करके अमन जून को जो रजौरी गार्डन का burger king outlet है वहां पर बुलाया था। तो उसी के बाद से पुलिस को इस बात का अंदेशा था कि इस पूरे murder केस के अंदर जो हिमांशु भाऊ गैंग है उसका हाथ है। तीनों शार्प शूटर के नाम आ चुके थे। जब वो कल देर शाम यहां पर पहुंचते हैं तो पुलिस, दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच है वो उनको रोकने की कोशिश करती है। वो पुलिस टीम के ऊपर फायरिंग करते हैं तीनों बदमाश और यहां पर जो गाड़ी है वो उनकी उतर जाती है। आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर बाकायदा आप देखेंगे गोलियों के जो गोले हैं वो यहां पर बनाए गए हैं, जहां पर जो बदमाशों ने पुलिस के ऊपर फायरिंग की थी उनके खोल जो है वो यहां पर किए गए, गिरे हुए थे। 28 राउंड फायरिंग जो है वो बदमाशों की तरफ से ऑटोमेटिक वेपन से पुलिस के ऊपर, क्राइम ब्रांच के ऊपर की जाती है और इसके अलावा जो सोनीपत एसटीएफ है उसके ऊपर की जाती है। यहां पर आप देखेंगे कि यहां पर और यहां पर सर्कल बनाए गए हैं पुलिस की तरफ से और यहां पर आप देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 राउंड तो यहां पर फायरिंग हुई है और इसके अलावा बाकी जो फायरिंग है वो यहां पर पुलिस के ऊपर की जाती है। इसके बाद जो दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच है, जो अमित गोयल डीसीपी है उसके, वो वहां पर पुलिस टीम के साथ मौजूद थे और जो सोनीपत एसटीएफ है उसको पहले ही पूरा इनपुट जो है वो शेयर किया गया था कि ये तीनों जो है, क्योंकि जो हरियाणा पुलिस है उनको भी इन बदमाशों की लंबे समय से तलाश थी। तीनों को चैलेंज किया जाता है, वो पुलिस को फायरिंग करते हैं, पुलिस जवाबी फायरिंग करती है और उसके बाद गोलियां इन बदमाशों के काफी लगती है। इसके बाद तीनों को जो है वो सोनीपत के सिविल अस्पताल में भर्ती कराया जाता है, जहां पर तीनों को ब्रॉड डेड डिक्लेयर कर दिया गया। तो पुलिस का यह कहना है कि जिस तरीके से इन बदमाशों ने गोलियां उनके ऊपर चलाई, इनको रोकने की कोशिश की गई, नहीं रुके, उसके बाद पुलिस ने जवाबी कार्रवाई में इन तीनों बदमाशों को मार गिराया। अब जो इस पूरा जो ये 18 जून को यह घटना हुई थी, ये तो अमन जून की हत्या हुई थी। इसके अलावा सोनीपत के अंदर कई मामले हैं, एक्सटॉर्शन के मामले हैं, कई रंगदारी के मामले हैं, इसके अलावा murder के मामले हैं, अटेम्प्ट टू murder के मामले हैं। और ये पूरा जो गैंग है ये हिमांशु भाऊ गैंग के जो बदमाश है ये हिमांशु भाऊ गैंग के लिए काम करते हैं। और हिमांशु भाऊ लगातार जो अभी जो क्राइम सिंडिकेट चल रहे हैं उसके अंदर देखा गया है कि हिमांशु भाऊ गैंग जो है वो काफी एक्टिव जो है वो एनसीआर इलाके में है। कई यंगस्टर्स को उसके अंदर ज्वाइन कराया गया है और ये बड़ी वारदातों को अंजाम दे रहे हैं। यही कारण है कि जो दिल्ली एनसीआर में जितनी भी पुलिस की जो टीम्स हैं वो लगातार इस गैंग के ऊपर काम कर रही है। और 18 जून को जब अमन जून की हत्या होती है, 38 गोलियां दिल्ली के पौश इलाकों में से एक राजौरी गार्डन के burger king outlet में एक शख्स को मारी जाती है। हालांकि यह मामला भी जो है वो आपस में गैंगवॉर का था, तो पुलिस उसके बाद से अलर्ट पर थी। भाऊ गैंग के इन बदमाशों को लगातार दबोचने की कोशिश की जा रही थी। इनके पास से 5 ऑटोमेटिक वेपन जो है वो पुलिस ने बरामद किए, क्राइम ब्रांच ने बरामद किए हैं। सोनीपत के खरखोदा थाने में अभी भी इनकी जो गाड़ी है वो खड़ी हुई है। जब पुलिस उनके ऊपर फायरिंग करती है गाड़ी के ऊपर, तो बाकायदा गाड़ी के ऊपर भी कई राउंड गोलियों के निशान है।
जी जी
तो अभी पुलिस ने जो है इन तीनों बदमाशों को मार गिराया।
ठीक।
पुलिस का कहना है कि इस पूरा जो हिमांशु भाऊ गैंग है उसके और भी कई ऐसे शार्प शूटर हैं जो कि पुलिस के रडार पर है।
अतुल, आपने एक मोटे तौर पर इस पूरे murder केस और उसके बाद किस तरह से इसके हत्यारे पकड़े गए उसकी एक रूपरेखा रखी है, लेकिन साथ ही इस कहानी में जो कुछ किरदार हैं वो किरदार भी बहुत अहम है।
जी अमित।
इस किरदार में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है लेडी डॉन। आखिरकार इस लेडी डॉन का क्या ताल्लुक था अमन के साथ, और साथ ही साथ जो लेडी डॉन है उसके जरिए किस तरह से कातिलों तक ये पुलिस पहुंची?
देखिए, ये पुलिस जो है, क्योंकि अनु धनखड़ का अभी तक नहीं पता लगा है। अनु धनखड़ कौन है? ये हिमांशु भाऊ की गर्लफ्रेंड बताई जाती है, काफी करीबी है हिमांशु भाऊ के। और ये जो अमन जून की हत्या हुई थी, ये पुलिस के जो सोर्सेज उनका कहना है कि ये हनी ट्रैप था। बाकायदा अमन जून को फोन जो है वो इस लड़की की तरफ से किया जाता है। अनु जो है वो फोन करके उसको बुलाती है, वो पहुंचता है burger king पर। और क्योंकि इसकी हत्या करनी थी, जो हिमांशु भाऊ का जो गैंग है उसने सुपारी इस अमन जून की हत्या करने के लिए ली थी, तो बाकायदा जो ये लड़की है अनु धनखड़, वो इसको वहां पर बुलाती है मिलने के लिए। और वहां पर जो सीसीटीवी फुटेज पुलिस ने बरामद किए थे, उसके अंदर ये देखा गया था कि ये लेडी डॉन जो है वो बाकायदा इस शख्स के साथ, जो अमन जून के साथ वहां पर बैठी हुई थी। और जैसे ही ये लड़की वहां से निकलती है, जो बदमाश है वो उसके अंदर घुसते हैं उस आउटलेट के अंदर और ताबड़तोड़ फायरिंग जो है वो अमन जून के ऊपर करते हैं। 40 राउंड फायरिंग की जाती है, 38 गोलियां जो है वो अमन जून के लगती हैं और मौके पर ही अमन जून की मौत हो जाती है। इसके बाद से लगातार जो दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच है, स्पेशल सेल है, इसके अलावा जो एसटीएफ है, चाहे वो यूपी एसटीएफ हो, हरियाणा एसटीएफ हो, वो लगातार अनु की तलाश कर रहे हैं। अनु धनखड़ इसका पूरा नाम है।
जी
लास्ट लोकेशन अमित इसकी वैष्णो देवी के पास कटरा के अंदर मिली थी। उसके बाद से इस लेडी डॉन का कुछ भी आता पता नहीं है, कहां है, ढूंढा जा रहा है, क्योंकि हिमांशु भाऊ की काफी करीबी है, अंडरग्राउंड है इस समय।
जी।
तो अभी जो लेकिन जो अमन जून की जिस तरीके से हत्या हुई थी उसके हत्यारों को
लेकिन इस पूरे मामले में एक बात तो बिल्कुल साफ हो गई है कि जैसा आप बता रहे हैं कि जो गैंगवॉर हुआ या फिर जो ये बदमाश थे उनकी कोशिश ये थी कि ना सिर्फ मौत दी जाए अमन को, बल्कि एक साथ ही मैसेज दी जाए ताकि उनके खौफ का राज फैल सके। इंसान की जान तो एक गोली से भी जाती है, लेकिन अमन जून को एक दो नहीं बल्कि 38 गोलियां मारी गई थी। तो साफ है कि कहीं ना कहीं ये कोशिश थी कि जो भाऊ गैंग है वो अपना दबदबा यहां पर कायम करना चाहता था, जिसे पुलिस ने ढेर कर दिया।